डियर स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक हम मोशन वाले चैप्टर में करेंगे, ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हमेशा आपका एग्जाम्स में आता है। आज का टॉपिक है आपका ग्राफीय विधि से गति के समीकरण की। ग्राफीय विधि के द्वारा गति के समीकरणों को कैसे लिखा जाता है, गति के समीकरणों को कैसे निकाला जाता है, ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो हम इसमें तीन इक्वेशन निकालेंगे, ये हमेशा फाइव मार्क्स में आपके पेपर में आती है। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी इस वीडियो को बहुत ही केयरफुली देखना और इसमें जो भी इक्वेशन आपको समझाई जाएंगी उनको बड़े ही ध्यान से आपको देखना है, समझना है, ठीक है। और इनकी जो प्रैक्टिस है वो आपको बार-बार करनी है। तो आइए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। जब कोई वस्तु सीधी रेखा में एक समान त्वरण से चलती है तो वह निश्चित समय अंतराल में समीकरणों के द्वारा उसके वेग, गति के दौरान त्वरण व उसके द्वारा तय की गई दूरी के संबंध में स्थापित करना संभव है, जिन्हें गति के समीकरण के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि जब कोई वस्तु आपकी समान समय अंतराल में, जब कोई वस्तु आपकी सीधी रेखा में चल रही है, ठीक है, कोई भी वस्तु आपकी सीधी रेखा में चल रही है और कैसे चल रही है, वो एक समान त्वरण से चलती है, ठीक है। तो जब वो एक समान त्वरण का मतलब क्या होता है कि निश्चित समय अंतराल में उसके वेग में परिवर्तन जो होता है वो समान होता है। एक समान त्वरण का मतलब समान समय अंतराल में वेग में परिवर्तन जो है वो समान है, ठीक है। एक समान त्वरण का हमने एग्जाम्पल भी पढ़ा था कि जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में वेग में सेम परिवर्तन रहता है, वेग में परिवर्तन जो समान समय अंतराल में समान होता है, तो उस त्वरण को हम क्या कहते हैं, एक समान त्वरण। तो यदि कोई वस्तु आपकी सीधी रेखा में चल रही है और अगर वो आपकी एक समान त्वरण से चल रही है, ठीक है, तो उसका जो वेग है, उसके जो त्वरण है और उसके द्वारा जो तय की गई दूरी है, उन सभी को हम एक इक्वेशन के द्वारा निकाल सकते हैं या उनके बीच में हम एक इक्वेशन बना सकते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, गति के समीकरण भी कहते हैं या equation of motion भी कहते हैं। तो इसको हम गति के समीकरण भी कहते हैं। तो ये जो तीन है आपके, ये तीन आपके गति के समीकरण हैं। तो पहला समीकरण यहाँ पे दिया गया है v बराबर u plus A T. दूसरा समीकरण इसमें दिया गया है s बराबर u t plus half A T square और तीसरा समीकरण दिया गया है इसमें v square minus U square बराबर टू ए एस। ठीक है, तो ये गति के आपके तीन समीकरण होते हैं। तो ये तीनों समीकरण कैसे निकले, ठीक है, ये हमने अपने आप से नहीं बनाए, बल्कि ये हम ग्राफीय विधि के द्वारा इनको निकालेंगे। ग्राफ के द्वारा ये तीनों इक्वेशंस हम प्रूफ करेंगे कि कैसे ये इक्वेशन आती है।
ठीक है? तो ये तीनों इक्वेशंस आप सभी को याद होनी चाहिए। पहली इक्वेशन है आपकी v बराबर u plus A T दूसरी इक्वेशन होती है आपकी s बराबर u t plus half a t square और तीसरी इक्वेशन है आपकी v square minus u square बराबर टू ए एस। तो ये तीनों इक्वेशन आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। इन तीनों को अभी हम ग्राफीय विधि के द्वारा प्रूफ करके दिखाएँगे। तो जो u होता है, ठीक है, u क्या चीज़ है यहाँ पे? U वस्तु का प्रारंभिक वेग होता है, ठीक है, जो u है वो वस्तु का प्रारंभिक वेग होता है और t जो होता है, t वो समय होता है और जो एक समान त्वरण होता है वो a होता है और जो v है वो आपका अंतिम वेग है, ठीक है, और जो s है वो तय की गई दूरी है, ठीक है। तो ये जो इक्वेशंस हमने यहाँ पे लिखी हैं, यहाँ पे u का क्या मतलब है? U जो है वो आपका इस कंडीशन में जो आपका u है, u u जो होता है वो वस्तु का प्रारंभिक वेग है, यानी कि जितने वेग से वस्तु प्रारंभिक में चलती है, स्टार्टिंग में जितने वेग से चलती है उसको हम प्रारंभिक वेग कहते हैं और प्रारंभिक वेग को हमने किसके द्वारा लिखा है? U के द्वारा। T जो है यहाँ पे, T क्या है हमारा? समय है और V जो है ये हमारा अंतिम वेग होता है। A जो है, A हमारा क्या होता है? त्वरण होता है और S जो होता है तय की गई दूरी होती है, ठीक है। तो ये सारे ये जो हमने लिखे हैं इनके क्या मीनिंग है ये सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। तो u वस्तु का प्रारंभिक वेग है, u वस्तु का प्रारंभिक वेग होता है यानी कि कितने वेग से वो स्टार्टिंग में चलती है और उसका जो अंतिम वेग होता है वो v होता है, t जो होता है वो समय है, a जो है वो आपका एक समान त्वरण है और s जो है वो तय की गई दूरी है। तो इन सभी के बीच में हमने हमें जो ये रिलेशन दिया गया है हम इसको प्रूफ करेंगे और हम इसको जो है ग्राफीय विधि के द्वारा प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो ग्राफीय विधि के द्वारा हम इसको प्रूफ करेंगे। तो ये जो ग्राफ है इस ग्राफीय विधि के द्वारा हम यहाँ पे इसको प्रूफ करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो पहला इक्वेशन कौन सा है आपका? इसमें जो गति का पहला समीकरण है, अब हम इसमें क्या करेंगे, जो गति का पहला समीकरण है आपका v बराबर u plus A T, इसको हम क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे। पहले समीकरण को हम प्रूफ करेंगे। तो पहले ये जो ग्राफ है इसको हम ध्यान से देख लेते हैं। ये ग्राफ आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमने कौन सा ग्राफ बनाया गया है, ये आपका वेग समय ग्राफ है, यानी कि वाई अक्ष पे हमने यहाँ पे इसमें यहाँ पे हमने क्या बनाया है, वेग बनाया है, यहाँ पे आपका वेग है। और यहाँ पे अगर हम नीचे देखें यहाँ पे क्या बना है आपका समय है। तो ये हमने वेग समय ग्राफ बनाया है।
ठीक है, और वेग समय ग्राफ ये किसके लिए है? गति के समीकरण को प्राप्त करने के लिए, गति के तीनों समीकरणों को निकालने के लिए यहाँ पे हमने वेग समय ग्राफ बनाया है। तो ये आपका वेग समय ग्राफ है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी जो वस्तु है वो कहाँ पे, कहाँ से चलना स्टार्ट कर रही है? जहाँ पे ये पॉइंट ए लिखा हुआ है, तो वस्तु आपकी पॉइंट ए से चलना स्टार्ट करती है। तो जब वो आपकी पॉइंट ए पे है, तो इस ग्राफ में अगर हम देखें कि वस्तु कहाँ से कहाँ तक चली है, वस्तु आपकी ए से चलना स्टार्ट करती है और बी तक चलती है, ठीक है। तो वस्तु जो है वो ए से चलना स्टार्ट करती है और बी तक चलती है। तो जो इसका प्रारंभिक बिंदु होगा, स्टार्टिंग पॉइंट होगा, वो है आपका ए, और जो इसका लास्ट बिंदु है, अंतिम बिंदु है, वो क्या होगा आपका बी, ठीक है। तो यहाँ पे वस्तु जो है वो आपकी ए से बी तक जा रही है, ठीक है। तो जब वस्तु आपकी ए पे है, जहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया है ए पॉइंट पे, ठीक है, उसका वेग कितना है? जब वो उसने चलना स्टार्ट किया है, ए पॉइंट से चलना स्टार्ट किया है, तो जब वस्तु आपकी ए पॉइंट पे है जहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया है, तो उसका वेग कितना होगा? यू, क्योंकि यू हमने देखा, यू आपका प्रारंभिक वेग है कि जब वस्तु आपका चलना स्टार्ट करती है तब उसका वेग कितना होगा। तो जब वस्तु आपकी पॉइंट ए पे है तो उसका वेग कितना है? यू. और जब वो चलते चलते आपकी कहाँ पहुँच गई? पॉइंट बी पे पहुँच गई, तो पॉइंट बी पे उसका वेग कितना आएगा? वी, ठीक है। तो जब वस्तु ने ए से चलना स्टार्ट किया तो उसका वेग था आपका यू, और जब वो चलते चलते आपकी लास्ट पॉइंट बी पे पहुँच गई तो उसका वेग है आपका वी। तो यू आपका प्रारंभिक वेग है और वी आपका अंतिम वेग है। ये आपका गति समय, आ, वेग समय ग्राफ है एक समान त्वरण से चलती हुई वस्तु का, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम ऐसे इसमें आ, ये जो डैश डैश करके हमने एक लाइन यहाँ पे लगा लिया डैश डैश करके, और यहाँ पे भी डैश डैश करके हमने एक लाइन लगा ली है ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे ये समझ आ गया आपको इतना कि यहाँ से वस्तु जो है वो ए से चलती है और वो आपकी एक समान त्वरण से चल रही है और वो आपकी बी तक चली है। तो हमने बताया कि जब वस्तु ए पे है तो उसका प्रारंभिक वेग कितना होगा? यू होगा। तो यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक की जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी? यू के बराबर होगी, ठीक है। और जब वस्तु बी पे है तो उसका वेग कितना है? वी। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी आपकी? वी, ठीक है। और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो वैल्यू है, नीचे हमें वाई एक्सिस पे, वाई अक्ष पे तो हमें वेग की वैल्यू दी गई है और एक्स अक्ष पे हमें किसकी वैल्यू दी गई है? समय की वैल्यू। तो ओ से लेके सी तक की जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी? टी के बराबर होगी। तो ये आपको बहुत ध्यान से देखना है ग्राफ में, ठीक है।
तो वस्तु जो है आपकी वो ए से चलना शुरू करती है और वो बी तक चलती है। वस्तु आपकी सीधी रेखा में चल रही है। तो जब वो पॉइंट ए पे है तो उसका जो वेग है वो कितना है? प्रारंभिक वेग यू. जब वस्तु आपकी बी पे पहुँच गई तो उसका जो अंतिम वेग है वो है आपका वी. और ओ से सी तक जाने में वो कितना समय लेती है? टी समय लेती है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो टाइम हो गया वो आपका टी हो गया। ठीक है, तो ये सारी इक्वेशन आपको बहुत ध्यान से देखनी है। तो अगर इस ग्राफ में आप देखो तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो वैल्यू है, तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी? ये वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी? ये वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी? V minus you. ये वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी? V minus you. ठीक है, तो इस ग्राफ को आपने ध्यान से देखा तो यहाँ पे हमने देखा कि जब वस्तु आपकी ए पे है तो उसका जो प्रारंभिक वेग है वो आपका कितना है? यू है। तो ओ ए की जो वैल्यू है वो हमने कितनी निकाली? ओ ए ओ ए हमने किसके बराबर निकाला? यू के बराबर। और ये जो बी सी है, बी सी, ठीक है, तो हम इसको एक बार हटा देते हैं। तो जो ओ ए है, ओ ए वो हमने किसके बराबर निकाला कि जो आपका ओ ए है वो यू के बराबर है। फिर जो आपका ये बी सी है, अभी हमने निकाला कि ये जो बी सी है ये किसके बराबर है आपका? वी के बराबर है। और फिर हमने निकाला जो आपका बी डी है, जो आपका बी डी है वो किसके बराबर है? We minus you. और जो ओ सी है वो किसके बराबर है? टी। तो ये अभी मैंने आपको ग्राफ में ये सारी चीज़ें बताई हैं कि यू आपका कौन सा डिस्टेंस है, यू आपका ये वाला डिस्टेंस है, ओ ए वाला जो डिस्टेंस है ये यू है आपका, ठीक है। और ये ओ से लेके सी तक का जो डिस्टेंस है ओ सी, ये आपका टी के बराबर है, ठीक है। और यहाँ से जो आपका बी सी है, बी सी की वैल्यू हमारे पास कितनी है? वी। और बी डी की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी? बी डी हमारे पास कौन सा है? ये वाला। तो बी डी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास वी माइनस you, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान से देखनी है। तो ये हो गया आपके पास यू, ये हो गया आपके पास बी सी जो आपने निकाला वी, और जो बी डी है वो किसके बराबर हो जाएगा? We minus you के बराबर। और यहाँ से लेके यहाँ तक ये वैल्यू आपके किसके बराबर हो जाएगी? टी के बराबर, ठीक है। अगर ये वैल्यू आपकी यू है तो ये वाली वैल्यू भी इसके पैरेलल है बिल्कुल, ये भी आपकी यू के बराबर हो जाएगी। और अगर ओ सी टी है तो ये वाली वैल्यू भी किसके बराबर हो जाएगी? टी के, क्योंकि दोनों जो हैं ये आपकी पैरेलल होती हैं। तो इस ग्राफ को ध्यान से देखो, यही सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें। ओ ए की वैल्यू हमने, ओ ए की वैल्यू हमने यू निकाली है, ठीक है।
बी सी की वैल्यू है आपकी वी, बी डी की वैल्यू है v minus U, O C की वैल्यू है टी और ए डी की वैल्यू है टी। तो ये सारी वैल्यूज़ जो हैं ये अपनी नोटबुक में नोट कर लो और ये ग्राफ में मेंशन कर लो, क्योंकि इन्हीं से ही हम अब क्या निकालेंगे, गति का पहला समीकरण हम इसमें निकालेंगे। तो इसमें हम गति का पहला समीकरण निकालते हैं, फर्स्ट इक्वेशन। तो फर्स्ट इक्वेशन जो होती है वो किसके बराबर होती है आपकी, v बराबर u plus A T. तो ये गति का पहला समीकरण है और इसको हमें प्रूफ करना है, गति का पहला समीकरण, और इसको हम ये प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो u अभी हमने निकाल लिया v क्या है, ये आपका अंतिम वेग है जब वस्तु आपकी पॉइंट P पे पहुंच जाती है। U आपका प्रारंभिक वेग है जब वस्तु A से चलना स्टार्ट करती है। A जो है उसका एक समान त्वरण है और t जो है उसका समय है। तो अगर हम यहाँ से निकालें तो जो वेग में परिवर्तन होगा, ठीक है, अभी हमें पता है कि जो वेग में परिवर्तन होता है उसको हम एक्सेलेरेशन को हम एक्सेलेरेशन जो होता है हमारा, जिसको हम त्वरण भी कहते हैं, वो किसके बराबर होता है, वेग में परिवर्तन, वेग में परिवर्तन बटे समय, ठीक है। तो ये होता है आपका जो एक्स त्वरण की वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है, वेग में परिवर्तन बटे समय। ये हमने पढ़ी है अभी त्वरण की परिभाषा और इसके हमने बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी सवाल भी हल किए हैं। तो त्वरण जो होता है वो किसके बराबर होता है, वेग में परिवर्तन बटे समय के बराबर होता है, ठीक है। तो अब हमें देखना है वेग में परिवर्तन क्या होगा। तो जो आपका ए होगा, वेग में परिवर्तन कितना है आपका यहाँ पे, तो ये हमने दिखाया था कि ये वाला आपका u था, ये आपका v था, और तो वेग में परिवर्तन फिर कितना आया आपका, ये v minus you, ठीक है। तो जो वेग में परिवर्तन आएगा वो क्या आएगा आपका, v minus you, और समय कितना है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो समय हमने लिया है वो कितना है आपका t। तो जो a की वैल्यू आएगी वो किसके बराबर आएगी, v minus you बटे टी। तो यहाँ पे जो पहली इक्वेशन है उसको बनाने के लिए हमने, जो पहली इक्वेशन है उसको करने के लिए हमने यहाँ पे त्वरण का फॉर्मूला इस्तेमाल किया है कि जो त्वरण का फॉर्मूला होता है वो किसके बराबर होता है, वेग में परिवर्तन बटे समय। तो जो वेग में परिवर्तन है वो किसके बराबर है, v minus you, और समय कितना है t, ठीक है। तो दोनों को हमने यहाँ पे रख दिया है। तो ये इक्वेशंस को नोट कर लो। तो इसके बाद फिर ये आ गया हमारे पास a बराबर v minus you बटा t। तो यहाँ पे फिर हम इस t को इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका v minus you बराबर ए टी।
ठीक है, और यही हमें प्रूफ करना था। तो इसको अगर हम लिखें तो ये बन जाएगा आपके पास v बराबर u plus A into T. तो ये है आपका गति का पहला समीकरण, फर्स्ट equation of motion. इसको हम गति का पहला समीकरण भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये आपकी फर्स्ट equation of motion है, a बराबर v minus U by T. तो v जो है ये आपका प्रारंभिक वेग है, u जो है ये अंतिम वेग है, a जो है एक समान त्वरण है और t जो है वो आपका लिया गया समय है। ठीक है, तो ये पहला समीकरण I hope सभी स्टूडेंट को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये जैसे जैसे मैंने अभी आपको इसमें ये ग्राफीय विधि के द्वारा इसको सोल्व कराया है, तो वैसे सभी स्टूडेंट्स इसको अपनी नोटबुक में नोट करेंगे। ठीक है।